Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे वक्षीट नमबर 84, 4, Class 10th, विशे हिंदी है और ये वक्षीट आपके लिए 4th हो February 2022 के लिए शिडियूल की गई है और इसमें भी हम बच्चों माता का अंचल जो है उसी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे सो वक्षी शू करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए तो देखे क्या दिया गया है बच्चों, प्यारे बच्चों अभी तक हमने शिव पूजन साहय जी के जीवन से परीचे प्रप्त किया था और उनके पाठ माता का अंचल से कुछ आंश को पढ़ा था आज हम उस पाठ के अगले आंश का अध्यन करेंगे तो देखे उसके बाद जो है वो क्या है क्रमस्य फिर पान सो बार कागस के छोटे छोटे टुकडों पर राम नाम लिखकर आटे की गोलियों में लपेटते हुए उन गोलियों को लेकर गंगा जी की और चल पढ़ते थे तो आब हमने देखा था पिछली वक्षीट में की जो भूलानाथ है या जो लेकक है शिवपूजन सहाए उनके पिताजी का जो है क्या दिंचरिया थी किस तरह से वो सुवह जल्दी उठते भगवान की पूजा करते थे और कैसे साथ ही वो जो भूलानाथ है उसको साथ ही ने लाकर उनके अपने बेटे को और साथ ही उनके साथ जो है पूजा करते थे फिर उनको स्कूल भी छोड़ते थे ठीक है फिर वो क्या करते थे 500 बार जो है कागस के छुटे टुकडो पर क्या लिखते थे राम नाम लिखकर और उसको क्या करते फिर आटे की गोलियों में लपेटती ठीक है आटे की गोलिया बना कर उनको जो है उनमें लपेटती थे और उन गोलियों को लेकर क्या करते गंगा जी की और चल पड़ते थे उस समय भी हम उनके कंदों पर विराजमान रहते थे यह जो है क्या होते थे उनके कंदों पर बैठ जाते थे जब है गंगा में एके काटे की गोलियां फेक कर मचलियों को खिलाने लगते तब भी हम उनके कंदे पर ही बैठे बैठे हसा करते थे तो जो गोलियां थी वो किसको डालते बेटे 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 हसा करते थे जब मचली में को चारा दे कर घर की और लोटने लगते तब बीच रास्ते में ही जुके हुए पेड़ों की डालों पर हमें विठा कर जो है क्या करते थे जूला जुलाते थे ठीक है तो रास्ते में जो पेड जुके हुए हो जाते हैं तो जो जुके हुए पेड़ हैं उनकी जो डालिया होती हैं उनके उपर जो है क्या करते थे वो जिसे तरह से बadaki मुट्ग मूमेंट की या बीना फोर्स की ट्चिका बल नहीं लगाते थे हमारे बल को बढ़ावा देते तो याने जब घुलानाथ उनको कुष्थी में जो हैव से क्या करते उनके साथ मस्ती मजाक में जो है कुष्थी करते थे तो वह उनके बल को बढ़ावा देते यानि अपना बल वो नहीं लगाते थे एक तरह से शिथिल हो जाते थे और हम उनको पचार देते थे वह उतान पढ़ जाते उतान यानि सीधे लेड़ जाते हम और हम उनके चाती पर चड़ जाते थे जब हम उनकी लंबी-लंबी मूचे उखाड औरने लगते, तब है हस्ते हस्ते हमारे हाथों को मूचों से छुड़वा कर उनहें क्या गरते थे, चूम लेते थे, तो इस तरह जो बच्चपन की जो कुछ यादे हैं, वो यहाँ पर दे गई हैं, जैसे की बच्चे होते हैं, वो अपने पिताजी के साथ जो है इस तरह से उनके साथ कुष्टी करते हैं तो पिताजी जो है बच्चे को हसाने के लिए बिलकूल ऐसे इंटरप्रेशन होती है ना कि ऐसे दिखाते हैं कि वो हार गए हैं बस अब उनसे और नहीं जो है खेला जा रहा है तो इस तरह से वो भी जो है हाँ पर बच्चपन की यादों को एक प्रेशन और एक जो है गतिविधी दे गई है तो आए बच्चो करते हैं पहला प्रेशन है बाबुजी आटे की गोलियां बनाने के बाद क्या करते थे तो बाबुजी आटे की गोलियों को राम नाम लिखे कागज में लपेट कर गंगा में मचलियों को खिलाने के लिए ज जूला जुलाते थे तो बाबुजी जो है वो क्या करते थे वापस आते हुए वो उनको जो पेडों के जुकी हुई डालिया थी उनके ऊपर क्या करते थे उनको झूला जूलाते थे प्रेशन तीन है बालक भोलानाथ अपने बाबुजी के साथ कु enjoying में क्यों जीत जाता था तो कुश्ती करते समय बाबु जी शिथिल होकर भोलानात के बल को बढ़ावा देते थे, जिससे वह जीत जाते हैं. ठीके तो यह आंसरा आप लिख देंगे, कि वो जो है क्या हो जाते थे में तो वो शिथिल हो जाते थे, जिससे वो बल नहीं लगाते थे, जिससे भोराना तो जीत जाता है गतीविदी दी गई है आपने भी कई नदियों को आपने भी कई नदियां देखी होंगी यमुना नदी के विशे में जानकारी एकत्र कर लिखें और अन्य चात्रों के साथ उसे सांजा करें तो आंसर रहेगा यमुना भारत की एक नदी है यह गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है जिके जो यमुनोत्री नामक जगह से निकलती है और प्रियाग में गंगा से मिल जाती है इसकी परमुक सहायक नदियों में चंबल, सेंगर, छोटी सिंदू, बेतवा और केन उलेखनी है ब्रज की संस्कृती में यमुना का महत्यपून स्थान है तो इस तरह से आप और भी यमुना नदी के बारे में लेख सकते हो तो यह थी बच्चो आज की आपकी हिंदी की वक्षीट I hope सभी बच्चो को यह clear है, कोई भी doubt है तो आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर से like करना, share करना और चैनल को subscribe करना So thanks for watching, have a nice day